जाट आंदोलन के दौरान दर्ज 407 केस वापस लेने पर रोक जारी दोस्तों, रिपोर्ट तलब। हाईकोर्ट ने एमिकस क्यूरी को केसों की जांच करने के निर्देश दिए। जाट आरक्षण आंदोलन के दौरान हुई हिंसा और तोड़फोड़ को लेकर दर्ज मामलों में से 407 केस वापस लेने की हरियाणा सरकार की मांग पर फिलहाल पंजाब एवं हरियाणा हाईकोर्ट ने कोई राहत नहीं दी है। कार्यवाहक चीफ जस्टिस रितु भारी और जस्टिस निधि गुप्ता की खंडपीठ ने एमिकस क्यूरी वरिष्ठ वकील अनुपम गुप्ता के विरोध के बाद उन्हें इन मामलों की पड़ताल कर जवाब देने के निर्देश दिए हैं। कोर्ट ने कहा है कि एमिकस क्यूरी देखें कि यह मामला अपराध से जुड़ा हुआ है और फिर गंभीर अपराध के मामले भी हैं। खंडपीठ ने साथ ही इन मामलों को लेकर एक कमेटी गठित की हुई है। बता दें कि एसआईटी इस मामले में तीन रिपोर्ट हाईकोर्ट को दे दे रखी है। एसआईटी ने तीन रिपोर्ट पेश की हुई है। आखिरी आखिरी रिपोर्ट जनवरी 2019 में दी गई थी। इसके बाद कोविड के चलते कोई रिपोर्ट नहीं दी गई। हाईकोर्ट ने इससे पहले प्रदेश के सभी मजिस्ट्रेट को आदेश दे दिए थे कि जाट आरक्षण से जुड़े किसी भी केस में कैंसिलेशन रिपोर्ट या केस वापस लेने की सरकार की अर्जी पर फैसला नहीं लिया जाए। जाट आंदोलन के दौरान बड़े पैमाने पर तोड़फोड़, हिंसा और आगजनी के चलते हरियाणा पुलिस ने 2015 एफआईआर दर्ज की थी। इनमें से 407 एफआईआर को वापस लेने का हरियाणा सरकार ने फैसला लिया था। जाट आरक्षण आंदोलन के दौरान हुई हिंसा को लेकर हाई कोर्ट ने संज्ञान लेकर सुनवाई आरंभ की थी। हाई कोर्ट ने संज्ञान लेकर सुनवाई आरंभ की थी। हाई कोर्ट ने इस केस को चार हिस्सों में बांट दिया था। पहला मामला जिसकी जांच सीबीआई को सौंपी जा चुकी है, दूसरा, तीसरा हिंसा, तोड़फोड़ और आगजनी का, और चौथा मामला एफआईआर वापस लेना का जुड़ा हुआ है। 407 केसों में से एक सौ उनतीस गंभीर। सोमवार को सुनवाई के दौरान एमिकस क्यूरी अनुपम गुप्ता ने हाईकोर्ट को बताया कि हरियाणा सरकार शांति और सौहार्द का बहाना हिंस बना हिंसा, तोड़फोड़ और आगजनी के मामलों में से 407 केस वापस लेने की मांग कर रही है। गुप्ता ने बताया कि प्रकाश सिंह कमेटी ने अपनी रिपोर्ट में इन 407 मामलों में से एक सौ उनतीस को बेहद ही गंभीर बताया है। ऐसे में सरकार की इस मांग को स्वीकार नहीं किया जाए।